खरीदें 2018 त्रिकाल संहिता और जानें साल 2018 का विस्तृत फलादेश, उपाय, सफलता और समृद्धि के सूत्र।
नमस्कार, आप देख रहे हैं AstroSage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे मंगल ग्रह के वृश्चिक राशि में गोचर की। मंगल ग्रह जो कि अग्नि तत्व ग्रह है, जिसके अंतर्गत ऊर्जा का समावेश होता है, जो जीवन में ऊर्जा का संचार करता है। यदि मंगल कुंडली में अच्छा हो तो व्यक्ति को साहस देता है, व्यक्ति एक लीडर की भांति कार्य करता है। लेकिन यदि मंगल खराब हो तो व्यक्ति को रक्त संबंधी बीमारियां होती हैं। इसके अलावा मंगल के मांगलिक दोष से पारिवारिक अथवा दाम्पत्य जीवन में भी समस्याएं आती हैं। अब इसी मंगल देव का गोचर वृश्चिक राशि में 17 जनवरी 2018 को होने जा रहा है। तो आइए जानते हैं क्या होगा इसका प्रभाव आपकी राशि पर। मेष राशि। मेष राशि के जातक अपने लक्ष्य के रास्ते में आने वाली परेशानियों से थोड़े निराश हो सकते हैं। साथ ही आपको यह भी महसूस हो सकता है कि लोग आपके प्रयासों को विफल बनाने का प्रयास कर रहे हैं। इसमें अधिकारियों का हाथ होना ज़्यादा संभावित है। बॉस के साथ बेहतर तालमेल बिठाने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। ये भी संभव है कि आपके बॉस बेवजह काम को लेकर आपके ऊपर शक भी कर बैठें। इस समय आपके लिए यही बेहतर होगा कि आप अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें ताकि आपके कार्यों में किसी प्रकार का व्यवधान उत्पन्न ना हो। आपके तबादले अर्थात ट्रांसफ़र की भी संभावना नज़र आ रही है। इस सप्ताह स्वास्थ्य संबंधित कुछ परेशानियां भी हो सकती हैं, इसलिए सेहत को लेकर सभी ज़रूरी एहतियात बरतें। वृषभ राशि। इस अवधि में आपके सभी प्रयास सफल होंगे और आपके कार्यों का परिणाम प्राप्त होगा। कुछ लोग आपको शारीरिक गतिविधियों के लिए उकसा भी सकते हैं, लेकिन आपको खुद को परिस्थिति के अनुसार ढालना होगा। ऐसी स्थिति विशेषकर उस समय आ सकती है जब आपको कोई नापसंद कर दे या उम्मीद के मुताबिक परिणाम ना मिल पाए। इस समय आपके लिए बेहतर है कि आप घर पर अपने क्रियाकलापों पर ध्यान दें और जीवन साथी के साथ सलीके से पेश आएं। आपके लिए यह भी ज़रूरी है कि आप दोस्तों का चयन भी पूरी सतर्कता के साथ करें। अंत में आप पाएंगे कि चुनौतियां बाहर के बजाय आपकी भावनाओं के कारण ही आ रही हैं, इसलिए खुद पर अधिक ध्यान दें तो बेहतर होगा। मिथुन राशि। आपके लिए गोचर कुछ हद तक बेहतर रहने वाला है, इसलिए इस अवधि में आपके प्रयास सफल होंगे और आप अपने मकसद में कामयाब होंगे। जैसे कहा भी गया है कि जोश के साथ किया गया काम सकारात्मक परिणाम ही देता है। इस समय आप कुछ नई योजनाओं की शुरुआत भी कर सकते हैं। समय इसकी गवाही दे रहा है। इस दौरान आप अपने रास्ते में आने वाली सभी चुनौतियों से निपटने में पूरी तरह से कामयाब रहेंगे। हालांकि दूसरे लोगों पर टिप्पणी करने से पहले सोच विचार लें। ये वो समय है जब आप अपने लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। भाग्य पूरी तरह से आपके साथ है, इसलिए कुछ हद तक आप जोखिम भी ले सकते हैं। कर्क राशि। इस समय सकारात्मक सोच ही आपको आगे ले जा सकती है, अतः इस पर ध्यान दें। इस गोचर के कारण आप अपनी पदवी भी बढ़ा सकते हैं। इस समय आपका दिमाग पूरी तरह से सक्रिय रहने वाला है, इसलिए किसी भी कारण से अधर में लटके हुए अपने कार्यों पर ध्यान दें और पूरा करने की कोशिश करें। आपकी बात करने के लहजे से भी आपके काम पूरे होंगे। दूर की यात्राएं सफल रहेंगी। इस अवधि में आप अपने भविष्य और बच्चों को लेकर थोड़ा चिंतित रहेंगे। इस गोचर के दौरान आप अपनी कार्यकुशलता का बेहतर इस्तेमाल करने में कामयाब रहेंगे।
एक बात जो आपको हमेशा याद रखनी है वो ये कि कोई भी फैसला धैर्यपूर्वक ही लें। तो ये तो हुआ मेष राशि से कर्क राशि तक का मंगल के गोचर का प्रभाव। यदि आपने अभी भी हमारे यूट्यूब चैनल astrosage टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए, ताकि हमारी इसी तरह की अन्य वीडियो से भी आप समय पर देख पाएँ। और साथ ही बेल का बटन भी दबाएँ ताकि प्रत्येक वीडियो आपके पास टाइम से पहुँच सके। तो आइए अब जानते हैं सिंह राशि पर इस गोचर का प्रभाव। इस समय आपको कुछ विषम परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है, जिसके लिए मन थोड़ा कुंठित भी महसूस हो सकता है। यदि आप खुद को इस कुंठा से बाहर नहीं निकालते हैं तो आगे चलकर आपको और भी परेशानी होने वाली है। इस अवधि में आपके लिए यही बेहतर होगा कि आप परिस्थितियों से लड़ना सीखें, ना कि निराश और भयभीत हो। तनाव लेने से बचें और सेहत पर पूरा ध्यान दें। यदि आपको हृदय संबंधी दिक्कत है तो इसकी जांच अवश्य करा लें। साथ ही यदि संपत्ति को लेकर कोई विवाद है तो उसका समाधान निकालने का प्रयास करें। कन्या राशि, आपके लिए मंगल का वृश्चिक में गोचर शानदार है। जीवन साथी के साथ रिश्ते प्रगाढ़ होंगे। हालांकि पार्टनर की तबीयत खराब होने से कुछ तनाव भी हो सकता है। यदि पुराने विवादों की वजह से रिश्तों में कुछ दरार है तो वह इस समय कानूनी तरीके से खत्म हो जाएगी। पैसे का असाधारण रूप से खर्च होना आपके लिए चिंता का कारण बन सकता है। ऐसे समय में यानी पैसे की तंगी की हालत में आपके दोस्तों की ओर से किसी प्रकार का सहयोग मिलने की संभावना कम ही नजर आती है। आपके लिए आवश्यक है कि मशीनों का इस्तेमाल सावधानीपूर्वक करें, यहाँ तक कि किचन में चाकू को भी संभाल कर ही इस्तेमाल करें। तुला राशि, संयुक्त परिवार वालों को थोड़ी पारिवारिक परेशानियां हो सकती हैं। यह परेशानी परिवार के उसूलों के खिलाफ जाने के कारण हो सकती है। आर्थिक रूप से गोचर आपके लिए बेहतर है और संपत्तियों से शानदार लाभ भी प्राप्त होने के आसार हैं। कुछ बेकार के स्रोत भी आपके लिए मुनाफा प्राप्त करने में सहायक होंगे। वैवाहिक मामलों में बेवजह देर होने की संभावना नजर आती है। कुछ बाधाएं ऐसी भी हो सकती हैं जो अप्रत्यक्ष रूप से होंगी। इस समय का बेहतर उपयोग करने के लिए बड़ों का सहयोग लें और उनके बताए हुए रास्तों पर चलें। वृश्चिक राशि, इस अवधि में आपकी शान शौकत में इजाफा होगा और आपका अत्यधिक समय नए प्रयोग करने में व्यतीत होगा। साथ ही आप इस सब पर पैसे भी खर्च करेंगे। आपके अति आत्मविश्वास के कारण लोग आपसे दूर भी जा सकते हैं। ज़्यादा रिस्क लेना और हठी स्वभाव के कारण आप अपने दोस्तों का विश्वास भी खो सकते हैं। यदि आप समझदारी पूर्वक कार्य करते हैं तो आप विवादों से बच पाएंगे। हालांकि आपके लिए अंत में खुशखबरी भी है कि आपको करियर के लिहाज से बेहतर परिणाम मिलने वाले हैं। यदि आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके हमसे जुड़ सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। और साथ ही अपने भविष्य से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए डाउनलोड करें astrosage कुंडली ऐप को और पाइए अपने जीवन से संबंधित किसी भी समस्या का समाधान। अब आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं धनु राशि की।
ये गोचर धनु राशि के उन जातकों के लिए शानदार है जो दूर की यात्रा करना चाहते हैं। इस गोचर की अवधि में दुविधा, कार्यों में देरी और गलत मार्गदर्शन आपके लिए सबसे बड़ी चुनौतियां होंगी। हालांकि इस दौरान आपको स्वयं पर भरोसा रखना होगा। पारिवारिक रिश्तों और सेहत के लिहाज से यह समय थोड़ा कमज़ोर रहने वाला है। यदि इस समय आप पुरानी बातों को नज़रअंदाज करते हैं तो रिश्ते फिर से बेहतर हो सकते हैं, लेकिन ये आप पर निर्भर करता है कि आप क्या चुनते हैं। बच्चों के कारण पैसे खर्च होंगे, जो चिंता का एक विषय हो सकता है। इस गोचर में यह अच्छा होगा कि आप पवित्र नदी में स्नान करें। संभव हो तो हरिद्वार, काशी और उज्जैन में भी स्नान करने जा सकते हैं। मकर राशि, यह समय जायदादों को विस्तार देने और उनसे लाभ कमाने के लिए अनुकूल है। इस गोचर के दौरान पूरी दुनिया में भले ही प्रॉपर्टी मार्केट में मंदी रहेगी, लेकिन आप लाभ अवश्य कमाएंगे। आपका अपने घर का सपना पूरा हो सकता है। सहकर्मियों और बड़ों से संबंध बनाकर रखें। इस समय आप अपने विचारों से लोगों को सहमत कराने में सफल रहेंगे। भाग्य आपके साथ है, इसलिए इसका पूरा लाभ उठाएं। खान पान पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि बदलते मौसम के कारण कुछ बीमारियां आपको अपने आगोश में ले सकती हैं। कुंभ राशि, ये गोचर आपके लिए वो समय है जब आप अपने आइडिया पर काम कर सकते हैं और ख़ुद को एक नई पहचान दे सकते हैं। इस समय आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिससे आपका आने वाला कल बेहतर होगा। कुछ पुराने संकल्पों के कारण आप कुछ समय के लिए दबाव में आ सकते हैं। अपने कार्यों का आनंद लें और अपना शत प्रतिशत देने के लिए प्रयासरत रहें। आपकी परियोजना के लिए आपकी तारीफ होगी। कार्यस्थल पर कार्यभार बढ़ने के कारण वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव हो सकता है। खुद का शारीरिक की बजाय मानसिक रूप से प्रयोग अधिक करें। मीन राशि, इस अवधि में आपके लिए सेहत थोड़ा चिंता का विषय हो सकती है, इसलिए नियमित रूप से व्यायाम करने के लिए समय निर्धारित करें। इस अवधि में आपको अपार धन की प्राप्ति संभव है, हालांकि निर्णय लेने में कुछ दुविधा हो सकती है, लेकिन स्पष्ट लक्ष्य होने की स्थिति में आप इससे बच भी सकते हैं और अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। करियर के लिए सेहत का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है, इसलिए इस पर ध्यान दें। परिवार की परंपराओं का पालन करें और धर्म के रास्ते को स्वीकार करें। जो लोग मंगल के इस गोचर से प्रभावित हो रहे हैं उनके लिए आवश्यक है कि हनुमान जी की यथासंभव पूजन करें और उन्हें चोला चढ़ाएं। हम आशा करते हैं कि आपका आने वाला कल बेहतर होगा और आप अपने भविष्य की योजनाओं को बेहतर बनाने के लिए इस गोचर का लाभ उठाएंगे। भगवान आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।